दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से LTS में स्वागत है। आज जिस स्टॉक के बारे में हम चर्चा कर रहे हैं, अपने बिजनेस में अगर देखा जाए उनकी मोनोपोली है, मार्केट शेयर करीब 90% से ज़्यादा है और बिजनेस मॉडल काफ़ी फ्यूचर में भी चलने वाला है। तो आप समझिए कि किसी भी स्टॉक में यदि हम सही समय पे एंट्री लेते हैं तभी जाके पैसा बनता है। आज इस स्टॉक के बारे में हम बात करने जा रहे हैं। न्यूली लिस्टेड कंपनी है, एक साल के करीब होने को आए हैं। लॉकडाउन में उनका काफ़ी बिजनेस प्रभावित हुआ था, लेकिन अब वो काफ़ी गति से अपने बिजनेस को बढ़ा रहे हैं और हमें लगता है ऐसे बिजनेस मॉडल वाली ऐसी क्वालिटी कंपनी अगर किसी निवेशक के पास है तो ज़रूर वो पैसा बनाता है। आज नहीं तो कल पैसा बनता ही बनता है। ये जब कंपनी लिस्ट हुई थी तब हमने उस समय भी चर्चा किया था और बीच में भी वीडियो बनाया था। आइए फिर से आज इस पे हम चर्चा कर लेते हैं। इस कंपनी का नाम है ड्रीम फोक्स। ड्रीम फोक्स एक इंडिया के largest airport service aggregator platform है। दरअसल इनका कामकाज क्या है, जो एयरपोर्ट्स होते हैं वहाँ पे लाउंज की सुविधा देते हैं, यानी कि जो यात्रीगण हैं जो आते जाते हैं वहाँ पे विश्राम कर सके, वहाँ पे खा पी सके, वहाँ पे मीटिंग्स कर सके। साथ ही एयरपोर्ट्स के अलावा अगर देखा जाए, अभी इन्होंने पाँच छः महीने पहले जो एंट्री ली है कि जो भारतवर्ष में या दुनिया भर में जो गोल्फ क्लब्स हैं वहाँ भी ये लाउंज की सुविधा प्रोवाइड कराएंगे, साथ ही साथ रेलवे में भी प्रोवाइड कराएंगे। तो इस वजह से छः महीने पहले जो उन्होंने अनाउंसमेंट किया था उसके पश्चात ये स्टॉक डबल हो चुका है। तो सब कुछ जानने की कोशिश करेंगे, तो बेसिक चीज़ें जान लेते हैं। देखिए, करीब सितंबर 2022 तक चौदह सौ तिरासी टच पॉइंट्स हैं, 121 कंट्रीज़ यानी इंक्लूडिंग इंडिया आल्सो, करीब 121 कंट्रीज़ जो कि अगर देखा जाए बहुत बड़ी संख्या हो जाती है, और 540 शहर हैं। सर्विसेज में क्या क्या हो जाते हैं, lounge access, meet and assist, food and beverages offerings, spa services, transit hotels, nap room access, airport transfer service, golf, duty free. अब ये जो सर्विस का लुत्फ लेते हैं, आप समझिए कि जो प्रीमियम कस्टमर्स होते हैं, जो बड़े-बड़े यात्री होते हैं, ऐसे लोग सुविधा ज़्यादा ले रहे हैं। तो आसान शब्दों में कहा जाए तो यात्रियों को ठहरने, विश्राम करने, मीटिंग्स करने, इन सारी सुविधाओं को ये देते हैं। स्टॉक प्राइस देखते हैं आज, यानी कि सैटरडे, आज तो मार्केट बंद है, क्लोज हुआ फ्राइडे को 776 की प्राइस पे। हाई जो बना चुका है आठ सौ सैंतालीस का, यानी साढ़े आठ सौ कह सकते हैं। लो था एक साल पहले 348 यानी साढ़े तीन सौ का। एक साल में जो रिटर्न देखते हैं अड़सठ प्रतिशत के यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं, लेकिन छः महीने में आप देखेंगे 109% यहाँ पे रिटर्न मिल रहे हैं, यानी कि 110% आप मान के चलिए। छः महीने में काफ़ी तेजी, यानी कि स्टॉक प्राइस डबल ही हो गया। प्राइस टू अर्निंग रेशियो देखते हैं 56 का है, प्राइस टू बुक वैल्यू देखते हैं 25 का है, अर्निंग पर शेयर है तेरह रुपये अट्ठासी पैसे और दो रुपये पर शेयर की फेस वैल्यू है। सितंबर 2022 इसकी लिस्टिंग हुई थी और अभी भी देखा जाए स्मॉल कैप की कंपनी है, 4000 करोड़ के मार्केट कैपिटल है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे एनालाइज करेंगे साल दर साल। देखिए 2018 में जो टोटल इनका राजस्व रहा एक सौ छियासठ करोड़, अगले वर्ष हो गया 250 करोड़, काफ़ी अच्छी ग्रोथ है। 2020 में हो गया तीन सौ सड़सठ करोड़, यानी कि यहाँ से यहाँ करीब डबल ही हो गया टोटल राजस्व। 2021 में देखें कि मात्र 106 करोड़। ये क्यों? 2020 का जब वित्त वर्ष समाप्त हुआ, यहाँ पे लॉकडाउन लग गया, एयरपोर्ट्स वर्ल्ड वाइड देखा जाए शटडाउन हो गए, इंडिया में भी बंद थे कोविड की वजह से, तो टोटल जो राजस्व बहुत कम हो गया। और 2022 में अगेन इसने जो है पिकअप पकड़ा दो सौ बयासी करोड़, और अभी देखा जाए 2023 के वित्त वर्ष में 773 करोड़। तो ये जो जंप आपको देखने को मिल रही है साल दर साल, आप देखेंगे कि अगर ये कोविड वाला पीरियड छोड़ दिया जाए तो काफ़ी ज़बरदस्त रेवेन्यू में बढ़ोतरी हुई है। पाँच वर्षों में जो सेल्स ग्रोथ निकल के आ रही है कंपाउंडेड 36 परसेंट, तीन वर्षों की 28 परसेंट और लास्ट ईयर की 174 परसेंट। इसी प्रकार से अगर हम नेट प्रॉफिट देखेंगे तो नेट प्रॉफिट है यहाँ पे तिहत्तर करोड़, पिछले वित्त वर्ष में था 16 करोड़। तो प्रॉफिट ग्रोथ जो निकल के आ रही है पाँच वर्षों की चवालीस परसेंट, तीन वर्षों की बत्तीस परसेंट और लास्ट ईयर की तीन सौ सत्तर परसेंट। काफ़ी अच्छी ज़बरदस्त जंप देखने को मिल रही है। रिटर्न ऑन इक्विटी अगर देखते हैं पाँच वर्षों की 40 परसेंट जो कि ज़बरदस्त है और लास्ट ईयर की 61 परसेंट जो कि काफ़ी बढ़िया है। अब देख लेते हैं क्या कंपनी के पास कर्ज भी है। देखते हैं कंपनी के पास कर्ज के नाम पे कुछ नहीं है, दो करोड़ दिखाई दे रहा है, जबकि रिजर्व उनके पास 146 करोड़ का नज़र आ रहा है, यानी कि डेट फ्री कंपनी है। कैश फ्रॉम ऑपरेटिंग एक्टिविटी देखिए 50 करोड़ का यहाँ पे पॉजिटिव दिख रहा है आपको। नेट कैश फ्लो अगर देखते हैं 18 करोड़ के आसपास है। क्वार्टर दर क्वार्टर भी अगर हम देखते हैं तो काफ़ी तेज़ी देखने को मिल रही है अगर कोविड वाला पीरियड छोड़ दिया जाए। अभी जून के जो है नंबर्स नहीं आए हैं, देखते हैं किस प्रकार के रहेंगे। लेकिन अगर पिछले क्वार्टर का देखते हैं मार्च और दिसंबर के मध्य में तो 204 करोड़ से बढ़ के 338 करोड़ सेल्स हो गई और इस प्रकार से जो शुद्ध मुनाफा रहा 19 करोड़ से बढ़ के हो गया 25 करोड़। तो यानी कि काफ़ी प्रॉफिटेबल बढ़िया कंपनी है। शेयर होल्डिंग पैटर्न अगर हम देखते हैं यहाँ पे तो जून में सिक्सटी सिक्स परसेंट यहाँ पर प्रमोटर्स के पास दिखाई दे रही है, एफ I I's के पास है 11.94 परसेंट, जबकि आप देखेंगे एफ I I's इसमें बढ़े हैं, मार्च के मुकाबले देखा जाए तो मामूली से बढ़े हैं, कुछ कम नहीं तो 12 परसेंट के आसपास होने वाले हैं। और यहाँ पे डोमेस्टिक जो इंस्टीट्यूशंस हैं उन्होंने अभी प्रॉफिट बुकिंग की है, 8.92 परसेंट है, लेकिन फिर भी अच्छे खासे हैं। और रिटेल निवेशक हैं वो करीब 13.13 परसेंट। तो यानी कि प्रमोटर्स के पास भी अच्छी खासी होल्डिंग है। उसके पश्चात सबसे ज़्यादा जो है पब्लिक है, जिसमें छोटे बड़े हर प्रकार के निवेशक हैं, फिर एफ I I's हैं और डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशंस है। जबकि आप गौर करेंगे कि बहुत छोटी कंपनी है, 4000 करोड़ की मार्केट कैप है। अगर यही देखा जाए छः महीने पहले तो ये करीब 2000 करोड़ के आसपास मार्केट कैप रही होगी।
अब जैसा कि आपने बिजनेस मॉडल देखा, ड्रीम फोक्स सर्विसेज लिमिटेड ये ठीक वैसी कंपनी है कि जैसे आप समझ सकते हैं कि जितनी इनकी संख्याएं हैं, जितने एयरपोर्ट्स में अपनी सर्विसेज दे रहे हैं, रेलवे में अपनी सर्विसेज शुरू कर दिए हैं, गोल्फ क्लब हाउसेस में, तो यहाँ पे क्या होता है, जो प्रीमियम कस्टमर्स होते हैं, बड़े-बड़े यात्री होते हैं जो आते जाते हैं और इन सुविधाओं का लाभ उठाते हैं, तो उनकी वजह से काफ़ी अच्छा खासा प्रॉफिट होने वाला है इस कंपनी को। बिजनेस मॉडल देखा जाए तो बहुत ही असेट लाइट बिजनेस मॉडल है। अब अगर गौर करें जिस प्रकार से इनकी सेल्स ग्रोथ और जिस प्रकार से इनकी प्रॉफिट ग्रोथ है, अभी तो ये न्यूली लिस्टेड कंपनी है, सितंबर 2022 में लिस्ट हुई है। हमें लगता है कि अगर इसी तरीके की परफॉर्मेंस रही और कंपनी को बाजार वैल्यू ज़रूर देखा, थोड़ा सा इंस्टीट्यूशन से इसलिए कमी देखी जा रही क्योंकि अभी तेज़ी बाहरी जो पैसा वो इस कंपनी में नहीं आया है। जैसे ही बुल रन या कोई तेज़ी आपको भारतीय बाज़ार में देखने को मिलेगी तो ऐसे Stocks में जो एफ I I's हैं या डी I I's हैं वो पैसा डालने से नहीं चूकेंगे और जब वो बड़ा पैसा डालेंगे तो ये काफ़ी तेज़ से ऊपर बढ़ेगा, चाहे म्यूचुअल फंड इंडस्ट्रीज़ हो, डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशंस हो या एफ I I's हो। तो हर मामले में देखा जाए कंपनी का बिजनेस मॉडल अच्छा है, डेट फ्री कंपनी है, इंस्टीट्यूशंस भी हैं और प्रमोटर्स की भी अच्छी स्थिति है, प्रीमियम कस्टमर्स भी हैं, तो किसी प्रकार का कोई इशू इस कंपनी के साथ नहीं नज़र आ रहा है। लेकिन यहाँ पे कोई रिकमेंडेशन नहीं है दोस्तों, आप भी अपनी रिसर्च कीजिए, आप भी अपने वित्तीय सलाहकार से इस कंपनी को लेकर आप मशवरा कीजिए कि क्या इस कंपनी में जो है पोजीशन ली जा सकती है, क्या इसमें पैसा बन सकता है। वेट करें, अभी नतीजे आने वाले हैं क्वार्टर के, जल्द ही जून के जब आ जाएं उसकी परफॉर्मेंस देखें, उसके पश्चात ही कोई रणनीति बनाएं तो ही अच्छा रहेगा। Thank you for watching this video friends.